नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरी चैनल CIVIL ENGINEERING FORUM में। आज हम Study Room Lighting के बारे में बात करने वाले हैं। एक study room जिसमें कोई भी फैमिली मेम्बर अपना ज़्यादातर टाइम बिताता है पढ़ाई करने में, इसमें आपको अभी जो ट्रेंडिंग LED lights है वो लगानी चाहिए या फिर कोई नॉर्मल ट्यूब लाइट्स ही ठीक रहेगी। तो मतलब हम जिस चीज़ पे फोकस करने वाले हैं वो है आई कंफर्ट, यानी कि इनमें से कौन सी लाइट हमारी आंखों के लिए ठीक रहेगी, इस पे हम फोकस करेंगे, ना कि पावर सेविंग्स, लाइट की एफिशिएंसी या फिर कौन सी लाइट ज़्यादा सस्ती आती है, इन चीज़ों पे। इसके लिए हम LED Light का वर्किंग समझेंगे। वैसे तो बाहर से देखने पर सभी लाइट सेम ही लगती है, पर LED lights और Normal Lights में बहुत बड़ा डिफरेंस है। LED में एक बिल्कुल अलग टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जाती है। LED मतलब Light Emitting Diode. तो इसमें एक सेमीकंडक्टर मटेरियल नेमली डायोड होता है, जिसमें से करंट पास करने पे इलेक्ट्रोल्यूमिनेसेंस के प्रिंसिपल से ये फोटॉन्स यानी कि लाइट जनरेट करता है। तो रिसेंट रिसर्च के मुताबिक इस LED में जो ब्लूइश कलर की लाइट एमिट होती है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम का एक बहुत छोटा सा हिस्सा है। ये लाइट हमारी आंखों का जो Retina होता है इसको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। इतना ही नहीं, इसके साथ साथ इस ब्लू लाइट से आपका दिमाग हमेशा स्ट्रेस्ड रहेगा और सोने से पहले अगर आप इस लाइट में रहते हैं तो इससे आपकी नींद पे भी अफेक्ट हो सकता है। कई बार आप ये फील करोगे कि आपको बहुत नींद आ रही है पर आप सो नहीं पा रहे हैं। इसका रीज़न ये है कि आपने इस लाइट में सोने से पहले ज़्यादा देर तक पढ़ाई की है या फिर कोई और इस तरह का काम किया है। हालांकि इस LED lights के बेनिफिट बहुत सारे हैं, जैसे कि ये कम पावर इस्तेमाल करता है, साइज़ में ये छोटी रहने के बावजूद एक बेहतर लाइट आउटपुट देता है, ये फ्लिकर नहीं करती, कंपेरेटिवली इसकी लाइफ भी बहुत ज़्यादा रहती है। फिर इसमें एक चौक की यानी कि एक स्टार्टर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखकर मेरा मानना यह है कि चाहे आप पूरे घर में LED इस्तेमाल करें, एक study room में आपको नॉर्मल ट्यूबलाइट ही इस्तेमाल करनी चाहिए ताकि आपकी आंखों पर कोई भी undesirable इफेक्ट ना हो, आपका माइंड भी स्ट्रेस फ्री रहे और आपकी नींद पे भी अफेक्ट ना हो। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये video अच्छा लगा और अगर ऐसा है तो इसे लाइक कर दीजिए और मेरी चैनल CIVIL ENGINEERING FORUM को सब्सक्राइब ज़रूर करें। This is all for today, thank you for watching.